जिंदगी की न टूटे लड़ी। गाने को बोल को सुनते ही आपके जहन में hema malini और manoj kumar की तस्वीर आ जाएगी। फिल्म क्रांति का ये गाना काफी अधिक प्रचलित है। सिर्फ इस मूवी के गाने ही नहीं, कहानी भी फैंस को काफी पसंद आई। क्रांति में मनोज और हेमा के अलावा dilip kumar ने भी अहम किरदार निभाया था। बेशक आज हिंदी सिनेमा के ट्रेजेडी किंग हमारे बीच नहीं, फिल्म क्रांति को लेकर उन्हें हमेशा याद किया जाता है। ऐसे में आइए जानते हैं कि किस तरह से दिलीप साहब इस मूवी के लिए तैयार हुए थे। अपने दौर में अभिनेता manoj kumar Hindi cinema के सबसे बेहतरीन एक्टर्स में से एक माने जाते थे। उपकार और पूर्व और पश्चिम जैसी फिल्मों से फैंस के दिलों में अपनी जगह बनाने वाले मनोज ने बतौर डायरेक्टर भी काम किया। शोर और रोटी कपड़ा और मकान जैसी शानदार मूवीज का निर्देशन कर वह पहले ही वाहवाही लूट चुके थे। साल 1981 में मनोज ने फिल्म क्रांति को बनाने की जिम्मेदारी उठाई। ये एक मल्टी स्टारर फिल्म थी जिसमें dilip kumar का एक अहम किरदार था। इस ड्रामा पीरियड फिल्म में उन्होंने सांगा की भूमिका में अपने दमदार अभिनय की छाप छोड़ी थी। इस रोल के लिए मनोज ने मिनटों में दिलीप साहब को राजी कर लिया था। एक झटके में मनोज ने dilip kumar को सुनाई क्रांति। फिल्म क्रांति में dilip kumar की कास्टिंग को लेकर manoj kumar ने लहरें नेटवर्क को दिए एक इंटरव्यू में खुलकर बात की थी। उन्होंने बताया था, मैं dilip kumar को हाजियो कहकर पुकारता था और जब मैं क्रांति की तैयारी कर रहा था तो इस मूवी में उनकी कास्टिंग के लिए मेरे मन में विचार आया। मैंने उनको कॉल किया और कहा कि हाजियो एक फिल्म बना रहा हूं और उसमें आपका रोल है। उन्होंने कहा कहानी सुना दो, तो मैंने जवाब दिया कि घर पर आकर सुनाऊंगा। कुछ दिन बाद मैं उनके घर गया और उन्होंने हाल पूछते हुए बताया कि उनके बड़े भाई अस्पताल में भर्ती हैं तो शायद आज वह क्रांति की कहानी नहीं सुन पाएंगे क्योंकि इसमें तीन घंटे लग सकते हैं। मैंने उनसे कहा वो कहानी नहीं जो तीन घंटे में सुनाई जाए। इसके बाद वह राजी हो गए और एक झटके में मैंने फिल्म का पूरा सार उनको समझा दिया, जिसे सुनकर वो बोले कि जमीन तो अच्छी है। मैंने कहा कि हल चलाएंगे तो फसल भी अच्छी होगी और इस तरह dilip kumar क्रांति के लिए राजी हो गए। फिल्म क्रांति तत्कालीन साल की सुपरहिट मूवी बनी। इस मूवी में dilip kumar, hema malini और manoj kumar के अलावा अन्य कलाकारों ने अपने अपने किरदार में अभिनय का सौ प्रतिशत दिया।